हलो नमस्ते फ्रेंट्स वेलकम तू बैक माई चैनल आज मैं आपके साथ सेवया बनानी की रेस्पी शेयर करूंगी जो बच्चों के लिए हेल्थी भी होती है और बड़ों के लिए भी होती है यह देखिए इसमें जादर टाइम भी नहीं लगता तीन मिनटी लगती है बनाने के लिए तो चलिए शुरू करते हैं इसकी रेस्पी बनाने के लिए मैंने गैस के उपर बगोनी रखिए बगोनी में दो कप दूद एड़ किये हैं यह देखिए और यह जो मैं इसमें ड्राइ फ्रूट्स दालूँगी वो है एक कि थोड़े मैंने किशमिश लिये कोछ बदाम है कुछ काजू है और थोड़ा सा नारील कटा हुआ देखिए हमारा दूद बॉइल हो चुका है अभी मैंने इसमें एक कटोरी सेवया एड किया है मैंने एक कटोरी सेवया लिया है और दो कब दूद अभ अभी हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे दूद में यह देखिए गैस की फ्लेम आप चाहिए तो हाई या वो कर सकते हैं कि स्लोप यह देखिए एक चमच मैंने इसमें बदामेड किया है और एक चमच मैंने नारियल कटा हुआ और बाकी मैंने गार्निश के लिए साइड में रख दिया है अभी हम इसको अच्छे से मैश करेंगे टेको इसमें इसमें शुगर अड़करेंगे और दो मिनट के लिए मेडिय माँच पर पकाएंगे ये देखे शुगर डालने के बाद थोड़ा पतला हो जाता है तो इसलिए हम इसको दो मिनिट के लिए पकाएंगे बस जादा नहीं पकाना है बहुत जल्दी हो जाता है ये देखे बनकर हमारी बिल्कुल तैयार हो गई है ये देखे शुगर डालने के बाद देखे थोड़ा जो मेरे ट्राइफ रूट्स कटे हुए रखे दे उससे हम इसको गार्निश करेंगे थोड़ा मैंने किश्मिश डाल दिया है और थोड़ा सा मैंने कटा हुआ नारियल और ये थोड़ा सा काजू डालूँगी और थोड़ा सा बदाम इससे मैं इसको गार्णिश कर दूँगी अगर आपको मेरी ये रेस्पी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत बोलिएगा आप भी घर में इसको जरू ट्राइ कीजिएगा और मुझे बताईएगा कमेंट करके कि आपको मेरी रेस्पी कैसी लगी और गरम गरम बच्चो को भी दीजेगा और आप लोग भी खाईएगा अच्छे से बना के ये देखे हैं हमारी बनकर बिल्कुल तयार हो गई है कितनी बढ़िया लग रही है और कितना अच्छा भी कलर आया है मैंने खागे टेस्ट कीए तो बहुत अच्छी बनी है आप भी बनाईएगा तैंक्यू एंड बाइबाइगा